हेलो छात्रों, UPCISS computer world में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको Home tab के बारे में बताएंगे। Home tab के सारे ऑप्शन इस वीडियो में नहीं क्लियर हो पाएंगे, लेकिन आपका लगभग ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन इसमें क्लियर हो जाएंगे और जो आपके Home tab के ऑप्शन बचेंगे उनको हम अगले वीडियो में बताएंगे। तो देखिएगा, Home tab में आपका ये आपका वर्कशीट, ये डेटा हमने फीड कर रखा है। इसमें आप देखिएगा सबसे पहला ऑप्शन आपका कट है। कट मीन्स होता है काटना और Copy करना मतलब किसी चीज़ की डुप्लीकेट बनाना। तो हम दोनों चीज़ें करके आपको दिखा रहे हैं। जैसे मान लो यहाँ से हमने डेटा सेलेक्ट किया और इसको कट करना है तो हमने यहाँ से कट कर लिया और यहाँ से उठा के आपको यहाँ पर Paste करना है तो इस पर क्लिक करके Paste किया तो डेटा हमारा यहाँ से कट होके यहाँ पर आ चुका है। इसको हम फिर वैसे ही कर रहे हैं तो यहाँ से अंडू कर लेंगे, अंडू से आपका डेटा फिर वैसे ही आ जाएगा। और Copy का मतलब क्या होता है, यदि हम कोई चीज़ Copy करेंगे तो Copy किया और इसी को हमें Paste करना है यहाँ पे, तो हमने Paste पे फिर क्लिक किया तो Paste हो चुका है। और इसका अर्थ ये हुआ कि जो डेटा हमारा यहाँ है वही डेटा हमारा यहाँ भी आ जाएगा। यहाँ चाहेंगे नीचे तो यहाँ Paste कर दो, यहाँ भी डेटा हमारा वही आ जाएगा। तो इस प्रकार कट, Copy, Paste तीनों चीज़ें आपकी क्लियर हो चुकी हैं। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा छात्रों, format painter अगला ऑप्शन है। format painter क्या होता है, यहाँ से हमने इसको सेलेक्ट किया, माना कि इसमें कलर हमने चेंज कर लिया, नीचे हमने कलर यहाँ से भी चेंज कर लिया हमने, ये हमने फॉर्मेट लगा लिया। इसको हम सेलेक्ट करेंगे फॉर्मेट, और अगर जो इसमें टेबल वगैरह लगाना चाहो तो टेबल भी हम लगा सकते हैं कोई भी। जैसे यहाँ से हमने टेबल ये सेलेक्ट कर लिया, टेबल हमने अलाउ कर लिया इसके ऊपर। अब इसको हम सेलेक्ट कर रहे हैं, सेलेक्ट किया और format painter पे क्लिक किया। जब format painter पे क्लिक करेंगे तब हम यहाँ से इसको यही फॉर्मेट यहाँ लगाना चाहेंगे तो इस पर केवल ऐसे खींच देंगे फॉर्मेट से और वही फॉर्मेट आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो छात्रों format painter आपका क्लियर हो चुका है। आगे देखिएगा, फिर आता है आपका फॉन्ट। फॉन्ट के बारे में, फॉन्ट के बारे में छात्रों आपको पहले भी बताया जा चुका है कि कोई भी फॉन्ट आपको लगाना हो तो हम नई सीट एक लिए ले रहे हैं इसके लिए। अब यहाँ पे फॉन्ट हमने देखा तो कैलिब्री फॉन्ट लगा हुआ है, हर जगह वही फॉन्ट है। माना कि हमें यहाँ फॉन्ट इतनी दूर में लगाना है हमें दूसरा। कभी-कभी ये होता है कि माना कि हम इसमें फॉन्ट देखो चेंज कर रहे हैं, यहाँ से हमने फॉन्ट चेंज किया तो ये फॉन्ट एक सेल में केवल चेंज हुआ है। यहाँ से हमने लिखना शुरू करेंगे, फिर बाहर क्लिक करेंगे, देखना फिर वही फॉन्ट लगा हुआ है। और यहाँ फिर हमें चेंज करने का प्रयास किया तो फिर हमने कोई टाइम रोमन या कुछ भी लगाया फॉन्ट, तो हमने फिर देखा तो यहाँ चेंज हो चुका है और हर जगह कैलिब्री का फॉन्ट ही लगा हुआ है। तो इसके लिए क्या हमको करना है, पूरी सीट पे फॉन्ट में लग जाए। अभी मान लो हिंदी हमें लिखना है तो हमने यहाँ चेंज किया और यहाँ पर कुर्ती देव का फॉन्ट हमने लगाया लेकिन यहाँ Hindi लिखना तो शुरू हो चुका है, लेकिन नीचे जैसे आए वैसे फिर इंग्लिश हो चुका है। तो इसका क्या है मतलब, इसमें हमें पूरी सीट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। फॉन्ट लगाने के लिए कंट्रोल ए करेंगे और यहाँ से जो फॉन्ट हमको लगाना है यहाँ से हम लगाएंगे तो पूरी सीट पे वही फॉन्ट हमारा अलाउ हो जाएगा। यदि हमको पूरी सीट पे फॉन्ट रखना है उसके लिए, जैसे मान लो एरियल हमें रखना है तो ए आर एरियल, और हमारी पूरी सीट पे एरियल फॉन्ट देखिएगा, हर जगह एरियल, कहीं भी क्लिक करेंगे एरियल फॉन्ट ही रहेगा। हमें पूरी सीट पे यदि Hindi फॉन्ट लगाना है तो कंट्रोल ए करेंगे और यहाँ से Hindi फॉन्ट हम लगाएंगे तो कुर्ती देव करेंगे, एंटर। अब हर जगह हम Hindi कहीं भी हम लिखेंगे तो वो Hindi ही लिख के आएगा। ये चीज़ हो गई। अब देखिएगा फॉन्ट साइज क्या होता है, तो फॉन्ट साइज भी वही प्रक्रिया है, इसको कंट्रोल ए करेंगे और जितना फॉन्ट हमको रखना है पूरी सीट का उतना बढ़ा लेंगे। आपका हर जगह एक ही फॉन्ट आ चुका है। तो छात्रों फॉन्ट के बारे में और फॉन्ट साइज के बारे में आपको समझ में आ चुका होगा। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा छात्रों, यहाँ पर हमें ग्रेटर देन और लेस देन, इसमें इंक्रीज और डिक्रीज फॉन्ट को करना है। तो जैसे आपका परचेज हमने सेलेक्ट किया, इसको बढ़ाना है तो हमने देखो ग्रेटर देन पे क्लिक किया और कम करना है तो लेस देन पे क्लिक किया। यहाँ से हम फॉन्ट को बढ़ा सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें देखिए कर रहे हैं। अब देखिएगा आप बोल्ड मीन्स मोटे अक्षर करना, इटैलिक्स मीन्स तिरछे अक्षर करना और अंडरलाइन मीन्स नीचे अंडरलाइन देना हो, डबल या सिंगल जो भी देना हो वो यहाँ से हम दे सकते हैं। देखिएगा फिर इसके बाद अब आपके आते हैं बॉर्डर्स। बॉर्डर्स को आप समझ लीजिएगा। बॉर्डर हमें अगर जो लगाना है तो माना कि हमने इसको सेलेक्ट किया या यहाँ पर हमने सेलेक्ट किया, अब यहाँ पर बॉर्डर हमें देना है तो अगर जो आपको बॉटम में बॉर्डर देना है तो क्लिक करेंगे और देखिएगा यहाँ पर बॉटम में आपका बॉर्डर आ चुका है, ये बॉर्डर आपका लग चुका है। इसी को हमें अगर जो बॉटम में ना देके टॉप में देना है तो टॉप पे बॉर्डर देखिएगा, यहाँ टॉप पे बॉर्डर आ चुका है। देखिएगा लेफ्ट में देना है तो लेफ्ट में राइट नो बॉर्डर, कोई बॉर्डर नहीं आएगा। ऑल बॉर्डर में से आपका पूरे में बॉर्डर आ जाएगा, जितना आपका सेलेक्ट होगा उतने में बॉर्डर आ चुका है। ये हमें बॉर्डर हटाना है तो नो बॉर्डर कर देंगे तो नो बॉर्डर हो जाएगा। फिर इसमें हमें यहाँ तक एक एक चीज़ आप क्लियर करना है। थिक बॉर्डर में मोटा बॉर्डर आपका आ जाएगा, देखिएगा मोटा बॉर्डर आ चुका, चारों तरफ आपका थिक हो गया है। फिर कंट्रोल जेड करके हम वैसे ही लाते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ तक तो आपको वही बॉर्डर हैं पूरे लगा सकते हैं यहाँ तक। फिर नीचे के बॉर्डर ये आपके देखे कैसे लगाएंगे। हमें ड्रा बॉर्डर मतलब इस बॉर्डर पर क्लिक करेंगे और जितनी दूर में आपको बॉर्डर खींचना है देखिएगा पेंसिल से आप बॉर्डर खींच सकते हैं। कहीं भी मान लो इसमें हमें बॉर्डर देना है, इसको हमने सेलेक्ट किया, देखिएगा बॉर्डर आ चुका। यहाँ पर बॉर्डर देना है, यहाँ पर हमारा बॉर्डर आ चुका है। तो ये आपका पेंसिल से बॉर्डर खींचा जा सकता है। इसी में आपका बॉर्डर है ड्रा ग्रिड लाइन, इस पर क्लिक करेंगे तो जहाँ जहाँ ग्रिड लाइन है, मतलब ग्रिड लाइन पे अगर जो पूरे लेंगे तो देखिएगा पूरी ग्रिड लाइन आ चुकी है। ये आपका बॉर्डर देखिएगा खिंच रहा है तो ये आपका ग्रिड लाइन मतलब जितने ग्रिड लाइन है वो सब बॉर्डर में परिवर्तित हो जाएंगे। फिर हम कंट्रोल जेड करके वैसे ही कर रहे हैं। इसके बाद देखिएगा क्या है, इरेज बॉर्डर। अभी जो बॉर्डर हमने बनाया था, जैसे ग्रिड लाइन बनाया, अब इसको हमें हटाना है बॉर्डर, या इसके ऊपर हमने बॉर्डर खींच दिया और इसको हटाना है बॉर्डर, तो क्या करेंगे, इरेज बॉर्डर। इरेज से हम इस पर जब क्लिक करेंगे तो बॉर्डर हट जाएगा। देखिएगा जो बॉर्डर हमने लगाया है वो हट रहा है। तो छात्रों हमें तो छात्रों मैं आशा करता हूँ कि ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी आपकी। आगे देखिएगा, फिर इसमें है लाइन कलर। यदि हमें कलर चेंज करना है तो कलर चेंज कर लेंगे और फिर हम बॉर्डर अगर जो लगाएंगे तो वो कलर बॉर्डर में आता जाएगा। जो हम बॉर्डर इसमें कलर लगा लेंगे उसी कलर का आपका बॉर्डर आएगा। देखिएगा ग्रीन कलर हमने लगा लिया तो ग्रीन कलर का बॉर्डर आ चुका। फिर हमें इसे इरेज करना है तो इरेज पे क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट करके पूरे बॉर्डर को इरेज कर देंगे। आगे देखिएगा छात्रों, लाइन स्टाइल में क्या है, जिस हिसाब से लाइन स्टाइल आप ले लेंगे, मोटी पतली या जो भी डबल, उस प्रकार से इसमें बॉर्डर आएगा। जो लाइन हम स्टाइल ले लेंगे उसी प्रकार से बॉर्डर इसमें आता रहेगा। हमने देखा मोटी लाइन ले लिया तो मोटा बॉर्डर इसमें आएगा। ये चीज़ इसको हम इरेज किए दे रहे हैं, इस बॉर्डर को भी देखिएगा ये ऊपर यहाँ पर क्लियर, अब ऊपर ये छूट गया, इसको भी हम इरेज कर रहे हैं। मोर लाइन तक आपका ये लाइन स्टाइल तक क्लियर हो चुका है। आपको इतने ही बॉर्डर आपको क्लियर करना है, इतने ऑप्शन है बॉर्डर में, एक एक चेक कर लेना। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा छात्रों, हमें कलर यदि भरना है तो परचेज इनवॉइस है, इसमें कोई भी कलर अगर जो इस सेल में हमें भरना है तो देखिए फिल कर लेंगे, जो इच्छा हो कलर आप भर सकते हैं इसमें। देखिए कलर इसमें आ चुका है। यहाँ पर हमें कलर कोई लगाना है तो यहाँ से भी हम कलर कोई ना कोई लगा सकते हैं, इसमें जो इच्छा हो ये लग गया। और नीचे वाले बॉक्स में भी कलर हम लगा सकते हैं। यदि आपका लिखने मतलब जो टेक्स्ट है इसका कलर चेंज करना है तो यहाँ से ए पर क्लिक करेंगे और जो टेक्स्ट का कलर लेंगे वो आपका टेक्स्ट का कलर भी चेंज हो जाएगा। अब छात्रों आपका जो है Alignment आता है, मतलब हम लिखने का स्टाइल जो है तो थोड़ा हम कॉलम को देखिए बड़ा किए ले रहे हैं इसको, और एक रो कोई ना कोई हम इसको बड़ी कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें मान लो लिखना है UPCI, हमने UPCI लिखा और इस UPCI का फॉन्ट बढ़ा रहे हैं हम, थोड़ा इसको बोल्ड कर रहे हैं। अब UPCI जो लिखा है इसको हमें सेंटर में पहुंचाना है, तो यहाँ सेंटर पे देखिए क्लिक करेंगे तो सेंटर में आ चुका है।
और लेफ्ट में ले जाएंगे तो लेफ्ट में देखिए यहाँ कर्सर आ चुका है। अब हम चाहते हैं कि लेफ्ट राइट, राइट में ले जाना चाहो, सेंटर में ले जाना चाहो, लेफ्ट में ले जाना चाहो, यहाँ क्लिक करके ला सकते हैं। लेकिन हमें बीचों बीच में लाना है अगर जो, तो सेंटर पे क्लिक करेंगे और ऊपर वाले जो ऑप्शन दिए हैं उसके सेंटर पे क्लिक करेंगे। देखिएगा यूपीसी बिल्कुल सेंटर में आ चुका है। यहाँ पर हम देखेंगे इधर लेफ्ट में करेंगे तो देखिए लेफ्ट में आपका पहुँच चुका है, सेंटर में, यहाँ से सेंटर में रहेगा और इधर से लेफ्ट में। तो इस प्रकार से इसकी सेटिंग हम अपने आवश्यकता अनुसार जहाँ करना चाहें वहाँ कर सकते हैं। तो ये आपका Alignment हो चुका है। इसी में ऑप्शन आपका है, यहाँ से हमें एंगल घुमाना है तो देखिए एंगल पे क्लिक करेंगे तो आपका इस एंगल पे आ चुका है। ये एंगल देंगे तो ये एंगल आ चुका है। वर्टिकल करेंगे तो देखो सीधा सीधा आपका ये यूपीसीआई इस प्रकार से लिख चुका लिख चुका है। तो जो एंगल रोटेट हम देंगे उसमें आपका ये कन्वर्ट होगा। इसको सही करना है तो फॉर्मेट सेल में जाएंगे और यहाँ से हम इसको इस पॉइंट पे सीधा कर देंगे और ओके करेंगे तो देखिएगा यूपीसीआई सीधा हो चुका है। फिर आगे हमें देखना है कि इसी पे जाके यहाँ पर जो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं नंबर Alignment, इनके बारे में फॉर्मेट सेल इसको कहते हैं, इसके बारे में हम विस्तार से आगे वीडियो एक बनाएंगे पूरा, उसमें देखेंगे। लेकिन इसमें Alignment आपको हमने समझा दिया, सीधे वर्ड लिखना है तो टेक्स्ट पे क्लिक करो, देखो सीधे वर्ड हो गए। तो ये आपका Alignment हो चुका है। ओरिएंटेशन कितने अंश पे इसको घुमाना है। फिर इसके बाद आप देखिएगा इंक्रीज और डिस्क्रीज, इंडेंट को बढ़ाना घटाना है तो जिसे यहाँ से हम घटा बढ़ा लेते हैं, देखिए बढ़ रहा है। और इंडेंट हमने एम एस वर्ड में भी आपको बताया है, तो इंडेंट को घटा बढ़ा सकते हैं। अगला ऑप्शन है रैप टेक्स्ट। रैप टेक्स्ट में क्या है, हमें एक ही सेल में सारा डेटा लिखना है। जैसे हमने इसमें लिखा रंजीत कुमार वर्मा, तो रंजीत कुमार वर्मा ये एक और दो सेलों में आ चुका है। हमें एक ही में कन्वर्ट करना है तो रैप टेक्स्ट करेंगे तो देखिएगा रंजीत कुमार वर्मा एक ही सेल में पूरा कन्वर्ट हो चुका है। जैसे हमने कोई भी डेटा लिखा यूपीसीआई कंप्यूटर, इसको हमने बोल्ड कर लिया या बड़ा कर लिया फॉन्ट। अब हमें इसको कन्वर्ट करना है एक ही सेल में, तो यहाँ पर रैप टेक्स्ट लगाएंगे, देखिए एक ही सेल में पूरा कन्वर्ट हो चुका है। तो इसको हम रैप टेक्स्ट कहते हैं। ये भी आपका ऑप्शन क्लियर हो चुका है छात्रों। अब आगे देखते हैं हम मर्ज कैसे करते हैं सेल को। तो मर्ज करना सेल को देख लीजिएगा। जैसे हमने यहाँ पर लिखा U P C I S S और यहाँ पे हमने पूरा डेटा यहाँ तक यहाँ तक सेलेक्ट किया। अब इसको हम मर्ज करके आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर सेल में गए, सबसे पहला ऑप्शन है मर्ज एंड सेंटर। मर्ज करेगा और सेंटर में लेके इसको आएगा, क्लिक करेंगे तो देखिएगा पूरा सेल जो है मर्ज हो चुका है। बॉर्डर लगा के हम आपको दिखा रहे हैं इसमें, तो पता चलेगा कि मतलब कितना आपका मर्ज हुआ। थिक बॉर्डर लगाया, देखिएगा इतना पार्ट जो है पूरी सेल जो है आपकी मर्ज हो चुकी है। अब हमने क्या किया, यहाँ हमने मर्ज कर लिया। इसके बाद हमें क्या है, मर्ज अक्रॉस क्या होता है, तो कंट्रोल जेड से फिर वापस हम आते हैं। वैसे ही हमने ये आपका जो सेलेक्ट किया था इसको पूरा फिर से सेलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पर मर्ज अक्रॉस का मतलब है केवल आपकी रो जो है, रो छोड़ के कॉलम जो हैं वो देखिएगा मर्ज हो चुके हैं और रो जो है नहीं मर्ज हुई। अक्रॉस इस प्रकार से आपका होगा। देखिएगा इसमें बॉर्डर हम देते हैं तो आपका इस प्रकार मर्जिंग होगी। फिर इसके बाद कंट्रोल जेड करते हैं, मर्ज अक्रॉस के बाद है मर्ज सेल। मर्ज सेल पे क्लिक करेंगे तो इसमें मर्ज सेंटर आता था, एक डेटा सेंटर में आ जाता था, मर्ज हो रहा, रहा था, और यहाँ पर मर्ज करेंगे तो यूपीसी इसी साइड में आ जाएगा। बाकी मर्ज ऑप्शन और मर्ज सेंटर लगभग एक ही है। अनमर्ज करेंगे तो जैसा था डेटा वैसा हो जाएगा, मतलब अनमर्ज में फिर सेल वापस आ जाएंगे। तो हमने आपको मर्ज सेल बताया, रॉप टेक्स्ट बताया, Alignment बताया, लगभग इसमें सारे ऑप्शन हमने क्लियर कर दिए हैं। अब हम अगले वीडियो में जानेंगे Paste स्पेशल के बारे में, जो कि इसी में ऑप्शन है, उसको हमने नहीं बताया है। तो आगे का वीडियो आपका Paste स्पेशल के बारे में होगा। Thank you for watching.